तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग? और गाइस फाइनली अब बस कुछ घंटों के अंदर आसूस इंडिया के अंदर लॉन्च करने वाला है Asus zenfone 5Z। और सच कहूँ तो यहाँ इंडिया में काफी ज्यादा लोगों ने वेट किया इस फोन के लिए। खैर इस वीडियो के अंदर हम सब इसी फोन के बारे में बातें करने वाले हैं। और मेरे भाई अगर आप लोग इस फोन के लिए इंटरेस्टेड हो तो इस वीडियो को तो जरूर लास्ट तक देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ अपने कुछ पर्सनल थॉट्स और ओपिनियन इस फोन के बारे में, और आप लोगों को बताने वाला हूँ कुछ चीजों के बारे में जो कि मुझे अच्छी लगी इस फोन के बारे में, और कुछ चीजों के बारे में, वैसे ज्यादा नहीं लेकिन कुछ चीजें हैं जो कि मुझे अच्छी नहीं लगी इस फोन के बारे में। तो अब अगर आप लोग चाहें तो इस वीडियो को kind of reasons to buy, reasons to not buy वाली वीडियो के तौर पे भी ले सकते हो। सो हाँ गाइस, अब ये चीजें आप लोगों के ऊपर है, लेकिन फिलहाल के लिए बिना कोई बकवास किए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। सो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मीडिया इनवाइट के बारे में, जो कि हाँ इस बात को कंफर्म करती है कि Asus Zenfone 5Z India के अंदर लॉन्च हो रहा है। और हाँ ये फ्लिपकार्ट एक्सक्लूसिव होने वाला है। और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो ऑलमोस्ट साढ़े आठ बजे से इनका लाइव इवेंट स्टार्ट होने वाला है। अगर आप लोगों को लाइव देखना है तो वैसे चैनल पे हो सके तो मैं लाइव स्ट्रीम करूंगा, पर फिर भी आप लोगों को आसूस इंडिया के यूट्यूब चैनल या फिर आसूस इंडिया के फेसबुक हैंडल या फिर ट्विटर हैंडल पे इसका लाइव स्ट्रीम देखने को मिल जाएगा। खैर अब बात कर लेते हैं इस फोन के बारे में। वैसे स्पेसिफिकेशंस तो आप लोगों को पता ही होगा, और हाँ ये बात भी पता होगी कि ये फोन बेसिकली एक फ्लैगशिप फोन है जो कि एम डब्ल्यू सी 2018 के इस साल लॉन्च हुआ था। काफी जबरदस्त फोन था। दिक्कत की बस बात ये थी कि अभी तक ये इंडियन मार्केट्स में नहीं आया था। खैर अब बात कर लेते हैं कुछ चीजों के बारे में जो कि मुझे अच्छी लगी इस फोन में। तो जैसे कि आप लोगों को पता होगा इस फोन की प्राइसिंग फॉरेन कंट्रीज में मतलब जिस हिसाब से रखी गई है और उस हिसाब से तो मुझे नहीं लगता इंडियन मार्केट्स में इस फोन की प्राइसिंग पैंतीस हजार रुपए से ज्यादा होगी। और गाइस सचमुच में अगर ये फोन इतनी प्राइसिंग के अंदर लॉन्च होता है तो यहाँ पे ये दूसरा फोन बन जाएगा जो कि आप लोगों को देखने को मिल जाएगा स्नैपड्रैगन 845 के साथ इंडिया के अंदर। और गाइस सच बता रहा हूँ इस प्रोसेसर के साथ Asus Zenfone 5Z काफी ज्यादा पावरफुल हो जाता है। मतलब आप लोग इस पे गेमिंग कर लो, डे टू डे लाइफ की जितने भी टास्क कर लो, कितने सारे भी ऐप्स डाल दो, फोन लैग नहीं करने वाला। और वैसे इस फोन के यहाँ पे दो वेरिएंट लॉन्च होने के चांसेस है इंडिया के अंदर, जो कि होगा छह चौसठ और एक सौ अट्ठाईस जीबी और आठ जीबी रैम वाला। सो हाँ गाइस परफॉर्मेंस वाइज ये टोटली बीस्ट फोन होने वाला है, ये बात तो कंफर्म है। सो गाइस आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं अगली अच्छी चीज के बारे में जो कि मुझे लगी Asus Zenfone 5Z के अंदर। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता होगा इस फोन में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा एक nineteen is to nine display aspect ratio वाली टेन एट्टी पिक्सल वाली स्क्रीन, जहां पे ये बात आप लोगों को भी पता होगी स्क्रीन टू बॉडी रेशियो काफी ज्यादा दी गई है। और हाँ ऑलमोस्ट बेजल लेस ही ये फोन बन जाता है। ऑफकोर्स यहाँ पे एक नॉच दी गई है, लेकिन अगर आप लोग यहाँ पे नॉच को इग्नोर कर देते हो तब फिर तो फोन की स्क्रीन काफी जबरदस्त है। यहाँ पे कलर रिप्रोडक्शन काफी अच्छे हैं, कलर विविड्स आते हैं, तो दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए स्क्रीन के मामले में इस फोन के साथ। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अब बात कर लेते हैं अगली अच्छी चीज के बारे में जो कि मुझे अच्छी लगी Asus Zenfone 5Z के बारे में। सो गाइस यहाँ पे मैं बात करना चाहता हूँ इस फोन के कैमरास के बारे में। अब जैसे कि आप लोगों को पता होगा यहाँ पे मैं ऑफकोर्स नहीं बात कर रहा हूँ इस फोन के फ्रंट कैमरा के बारे में, क्योंकि ये एक वीक चीज है इस फोन के साथ। पर यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ इस फोन के बैक कैमरा के बारे में। अब आप लोगों को जैसे कि पता होगा अभी रिसेंटली में डी एक्सओ मार्क के अंदर इस फोन के छोटे भाई Asus Zenfone 5 ने स्कोर किए ऑलमोस्ट 90, और वो भी स्नैपड्रैगन सिक्स के साथ, जहाँ पे आप लोगों को उतनी अच्छी कैमरा प्रोसेसिंग देखने को नहीं मिलती। तब आप लोग सोचो यहाँ पे सेम कैमरा सेटअप स्नैपड्रैगन 845 के साथ कितना अच्छा परफॉर्म करेगा। वेल अब सच कहूँ तो यहाँ पे डीएक्सओ ने अभी तक Asus Zenfone 5Z को कोई भी स्कोर नहीं दिया है यहाँ पे। पर फिर भी अगर आप लोगों को इस फोन के कैमरास के बारे में और ज़्यादा जाना है तब आप लोग यूट्यूब पे काफ़ी सारी वीडियोस देख सकते हो। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कैमरा रिव्यूज ऑलरेडी अपलोडेड हैं यूट्यूब पे, तो आप लोग ज़रूर चेक कर सकते हैं उन्हें। एनीवेज आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं अगली अच्छी चीज़ के बारे में जो कि मुझे लगी Asus Zenfone 5Z में। सो गाइस यहाँ पे मैं बात करना चाहता हूँ इस फोन के डिज़ाइन के बारे में। मतलब डिज़ाइन सच में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इस फोन का। मतलब लिटरली यहाँ पे मेटल और ग्लास का यूज़ किया गया है इस फोन को बनाने में, जो कि सच में फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुकिंग बना देता है। सो गाइज आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं अगली अच्छी के बारे में। और सच बताऊं तो ये चीज़ मुझे सबसे बेस्ट लगी इस फोन में। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बात करना चाहता हूँ इस फोन की प्राइसिंग के बारे में। अब इंडिया में इनकी प्राइसिंग क्या होगी गाइस, सच में मुझे यहाँ पे कोई भी आइडिया नहीं है। पर अगर बात करूँ फॉरेन कंट्रीज की प्राइसिंग के बारे में तो यहाँ पे आप लोगों को पाँच सौ डॉलर में इस फोन का बेस वेरिएंट देखने को मिल जाता है, जो सच बता रहा हूँ काफ़ी अच्छी। मतलब यहाँ पे मी एट को अगर छोड़ दिया जाए तो फिलहाल के लिए वर्ल्ड का सबसे सस्ता फोन है। यहाँ पे आप लोगों को स्नैपड्रैगन 845 देखने को मिलता है। इवन यहाँ पे वन प्लस का इस साल का फ्लैगशिप फोन वन प्लस सिक्स इससे ज्यादा महंगा है। तो हाँ गाइस, अब मुझे नहीं लगता आप लोगों को इससे ज्यादा कुछ और बताने की जरूरत है। खैर यहाँ पे और भी काफी सारी चीजें हैं जो कि मुझे अच्छी लगी इस फोन में। जैसे यहाँ पे आप लोगों को फास्ट चार्जिंग काफी अच्छी देखने को मिल जाएगी इस फोन के साथ। बैटरी काफी अच्छी दी गई है तैंतीस सौ एम एच की। और अच्छी बात एक और है, यहाँ पे आप लोगों को हाइब्रिड सिम स्लॉट का सपोर्ट दिया गया है। मतलब अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पे आप लोग एक एस डी कार्ड लगा सकते हो इस फोन में, वो भी एक सिम के साथ। सो हाँ, ये एक अच्छी बात है। यहाँ पे आप लोगों को एक्सपेंडेबल स्टोरेज का भी एक ऑप्शन दे दिया गया इस फोन के साथ। लेकिन अब जो भी दोस्तों आप बात कर लेते हैं कुछ चीज़ों के बारे में जो कि मुझे अच्छी नहीं लगी इस फोन के साथ। तो सच बताऊं तो यहाँ पे काफ़ी कम ही चीज़ें हैं जो कि इस फोन में सही नहीं है। तो सबसे पहली बात यहाँ पे बात करना चाहता हूँ इस फोन के फ्रंट कैमरे के बारे में। मतलब सेल्फी कैमरा यहाँ पे सच बता रहा हूँ एवरेज है। और सच बताऊं तो गाइस एवरेज से सेल्फी कैमरा यार मुझे तो चल जाएगा, लेकिन हो सकता है आप लोगों को ना चले, क्योंकि हाँ भाई साहब शायद आप लोगों की डिमांड हो सकती है कि इस फोन के थ्रू आप लोग चांद को धरती पे लाए। खैर अब बात कर लेते हैं अगली चीज के बारे में जो कि मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी इस फोन में। सो गाइस यहाँ पे मैं बात करना चाहता हूँ इस फोन की वीडियो कैपेबिलिटीज के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप लोगों को पता होगा इस फोन में आप लोगों को कोई भी फोर के सिक्सटी फ्रेम पर सेकंड तक का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता, या फिर यहाँ पे आप लोग को कोई भी सुपर स्लो मोशन का भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। वर्सेस यहाँ पे आप लोगों को वन प्लस सिक्स जैसे फोन्स में ये सारी फीचर्स देखने को मिलते हैं। सो, हाँ गाइज ये एक डाउन साइड हो जाता है इस फोन के लिए। एनीवेज आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं अगली चीज के बारे में जो कि मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी इस फोन में। सो गाइज यहाँ पे मैं बात करना चाहता हूँ इस फोन के नॉच के बारे में। अब मुझे पता है आप में से काफी सारे लोग बोल रहे होंगे यार नॉच तो आजकल के हर फोन में आप लोगों को देखने को मिलता है, लेकिन यार आप लोग मानो या ना मानो वीडियोस देखते टाइम नॉच यार काफी ज्यादा टांग अड़ाता है। और यार मुझे समझ नहीं आता लोग यहाँ पे ओप्पो और वीवो से क्यों नहीं सीखते। सो गाइस आगे बढ़ते हैं। अच्छा चलो ठीक है नहीं बढ़ते क्योंकि मेरे दिमाग में भी अभी कोई आइडियाज नहीं आ रहा कि यहाँ पे और कौन से रीजन है जिनकी वजह से आप लोगों को ये फोन नहीं लेने चाहिए। सच बता रहा हूँ फोन मस्ट बाय फोन है। अगर यहाँ पे इस फोन की प्राइसिंग निकल जाती है बत्तीस हजार, इकतीस हजार, तीस हजार, तब तो यार फोन सच में धमाका मचा देगा इंडियन मार्केट्स में। खैर दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो यार कमेंट करके बताओ इस वीडियो में आप लोगों को क्या अच्छा लगा।
और कमेंट करके ये भी बताओ आप लोगों को ये फ़ोन कैसा अच्छा लगा। तो अगर आप लोगों को सच में ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे भाई एक लाइक दबा दो यार, एक लाइक चपका के जाओ यहाँ से। और हाँ, अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार क्या कर रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब कर दो ऋषभ टेक को। बगल में बेल आइकॉन आ रही होगी यार, उसी भी याद से दबा देना, नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगी। तो दोस्तों मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।